नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा भारत के द्वारा करीब छह Scorpene class submarine का मैन्युफैक्चरिंग किया जा रहा है, भारत के अंदर किया जा रहा है, जिसमें से चार ऑलरेडी कमीशनड हो चुके हैं, मतलब कि वो नेवी के पास आ चुके हैं। फाइनली आप देख सकते हो कि छह में से जो पांचवा है उसका सी ट्रायल स्टार्ट हो चुका है। इसका नाम है vagir. ये आप देख पाएंगे Indian Navy's fifth Scorpene class submarine sails out for the first sea trial. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे और जो पूरा प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट 75, 75 आई, वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज जो हैं वो मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं अभी एग्जैक्टली क्या हुआ है। जैसे मैंने बताया, जो छह Scorpene class submarine आपका मैन्युफैक्चर किया जा रहा है भारत में, उसमें से पांचवां जो है जिसका नाम vagir बताया जा रहा है, इसका सी ट्रायल स्टार्ट हो चुका है। और सी ट्रायल के दौरान जो रिग्रेस चीजें होती हैं, जितनी भी ट्रायल्स होते हैं, जो भी कुछ करना है, परखना है उस submarine को, वो यहां पर किया जाएगा। और हो सकता है कि इस साल के थोड़ा सा और बाद में नेवी के पास इसको कमीशन कर दिया जाएगा। ध्यान रखना, यहां पर हम कहते हैं लॉन्च होना और कमीशन होना। लॉन्च होने का मतलब यह होता है कि मैन्युफैक्चरिंग होके उसका तैयार हो गया है, मैन्युफैक्चर हो गया है, तैयार हो गया। उसके बाद क्या होता है कि सी ट्रायल, बहुत सारी चीजें होती हैं और फाइनली यहां पर कमीशन कर दिया जाता है। कमीशन मतलब इसको नेवी के अंडर में दे दिया जाता है। ये आपका होता है लॉन्च और कमीशन में डिफरेंस। अब हम आते हैं कि इसको बिल्ड किसके द्वारा किया गया। याद रखना, अभी के लिए इसका नाम vagir नहीं है, जब इसको कमीशन किया जाएगा तब इसका नाम vagir होगा। अभी के लिए इसका जो नाम डेजिग्नेट है ये है आपका यार्ड 11879 और इसको कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। और ये किसके कोलैबोरेशन में, इसका डिजाइन वगैरह अगर आप देखोगे ना तो जो नवल ग्रुप ऑफ फ्रांस है उनके साथ मिलकर किया जा रहा है। तो इसीलिए French design Scorpene class submarine इसको बताया गया है। और ध्यान रखिएगा, यहां पर आप देख पाओगे कि जो पेंडेमिक हुआ था उसके बावजूद भी हमारे भारत के अंदर यहां पर कोशिश हुई है कि किसी प्रकार से जो प्रोजेक्ट है उसको डिले ना किया जाए। तो ये पूरा जो प्रोजेक्ट है, जो छह Scorpene class submarine बनाया जा रहा है, उसको किया जा रहा है अंडर प्रोजेक्ट 75। और पिछले साल ही दो यहां पर जो submarine है उसको डिलीवर किया गया था मझगांव डॉक लिमिटेड के द्वारा। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से एक हब बन चुका है, एक इंपॉर्टेंट प्लेस बन गया है भारत के इंडिजीनियस डेवलपमेंट के लिए। और यहां पर जो fifth submarine है उसका सी ट्रायल जो स्टार्ट हुआ है तो एक अपने आप में माइलस्टोन अचीव होता है। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहां पर इसका जो नाम है vagir, ये कहां से आया, तो ध्यान रखिएगा भारत के पास 1973 से 2001 के बीच में एक submarine था जिसका नाम आईएनएस vagir था और ये बेसिकली हमने रशिया से खरीदा था। रशिया का वेला जो क्लास है, वेला क्लास submarine है, वो हमने खरीदा था और इसीलिए यहां पर आपको जो इसका नाम है वो vagir देखने को मिलेगा। अब हम आते हैं कि ये पूरा प्रोजेक्ट 75 है उसमें है क्या। टोटल मैंने आपको बताया इस प्रोजेक्ट के अंदर छह submarine बनाया जा रहा है स्कॉर्पियन डिजाइन के, और इसका टोटल कॉस्ट करीब 23,000 करोड़ बताया गया है। और इसका पूरा कंस्ट्रक्शन मुंबई में जो मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड है वहां पर किया जा रहा है विद फ्रांस के साथ मिलकर, जो नवल ग्रुप फ्रांस, फ्रांस है। अगेन यहां पर आप देख पाओगे बहुत ही अच्छे से दिखाया गया है कि भारत में जो submarine है हमारे पास इस समय, जैसे कि सिंधु घोष क्लास हो गया, शिशु कुमार क्लास हो गया, तो ये आप देखो यहाँ पर कलवरी क्लास की हम बात कर रहे हैं, जो scorpene class है कलवरी क्लास, यही हम बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर कलवरी हो गया, खंदेरी हो गया, करांज हो गया, वेला हो गया जो फोर्थ था। अब पांचवा मैंने आपको बताया यहाँ पर जो vagir है ये आपका सी ट्रायल पर जा चुका है और इसका वेट, डिस्प्लेसमेंट वेट वगैरह आप देखोगे तो 2000 टन के आसपास देखेगा। जहां तक सिंधु घोष क्लास हो गया, ये आप देखिए तो रशिया के साथ मिलकर हो रहा है ये पूरा, फिर जर्मनी के साथ मिलकर शिशु कुमार क्लास आपको देखने को मिलेगा। तो अगर हम ये वाले की बात करें, कलवरी वाला जो क्लास की बात, तो पहला जो कलवरी है आपका पहला submarine, वो आपका 2017 में ही कमीशन कर दिया गया था, नेवी को दे दिया गया था। फिर 2019 में यहाँ पर खंदेरी दे दिया गया था। तीसरा जो करंज है ये आपका ऑलरेडी 2019 मई में कमीशन हो गया था। और जो चौथा है वेला, वो पिछले साल ही कमीशन किया गया है, पिछले साल ही दिसंबर, नवंबर दिसंबर के महीने में ये आपका दिया गया था नेवी को। और फाइनली ये जो पांचवा है आपका vagir, ये सी ट्रायल पे जा रहा है। जो छठा है आपका वो बेसिकली आउटफिटिंग, जो एडवांस स्टेज आउटफिटिंग होता है उसमें आपका जा चुका है। तो उसके बाद फिर से उसको लॉन्च किया जाएगा और इसी प्रकार से पूरा प्रोसेस चलेगा। जहां तक बात है कि जो scorpene class submarine है इसकी खास बात क्या है, इसके अंदर है क्या, ये जो प्रोजेक्ट 75 के अंदर बनाया जा रहा है, it is one of the most advanced conventional submarine आप कह सकते हैं, ठीक है। और इसमें सुपीरियर स्टेल्थ फीचर है, कहीं पर भी जाएगा तो एनिमी के जो रडार्स वगैरह हैं उसको डिफाई कर सकता है, साइलेंसिंग टेक्निक है, पता नहीं चलता है। और इसके अलावा लो रेडिएटेड नॉइस लेवल हो गया, प्रिसीजन गाइडेड वेपन्स हो गया, वो सब आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इसमें surveillance, intelligence gathering, anti submarine warfare और यहाँ पर माइन लेइंग जो ऑपरेशंस वगैरह होते हैं इस तरह से, जैसे लैंड पर माइनिंग हो, माइंस होता है, राइट, तो जैसे ही वो टच करते हैं, पैर रखते हैं तो वो ब्लास्ट हो जाता है। वैसे यहाँ पर submarine के लिए भी क्या है कि जो एनिमी कंट्री है वो अगर इधर आता है तो जैसे ही इससे टकराएगा इस माइंस वगैरह से, तो वो वो बेसिकली आप देखोगे तो यहाँ पर वो ब्लास्ट हो जाता है, ताकि उसको submarine को खत्म किया जा सके। तो जो माइन लेइंग ऑपरेशन होता है वो भी submarine के माध्यम से आप कर सकते हो, तो ये भी किया जा पाएगा। इसके अलावा आप देख पाओगे इसके अंदर जो टॉर्पीडोज होते हैं, मिसाइल्स एक प्रकार से आप कह सकते हो, उसके लॉन्चिंग ट्यूब्स भी आपको देखने को मिलेंगे। हैवी वेपन्स का भी सिस्टम है इसके अंदर। और यहाँ पर सरफेस हो, अंडर वाटर हो, हर जगह जो एनिमी का टारगेट है उसको अटैक कर सकता है। और इसकी स्पीड की हम बात करें तो जो अगर ये पानी के नीचे होता है तब यहाँ पर 20 नॉट्स जो है वो आपका स्पीड देखने को मिलेगा और करीब 21 दिन तक ये पानी के अंदर रह सकता है, समझ रह सकता है। डेप्थ कितनी रह सकता है, 350 मीटर तक की इसकी डेप्थ की कैपेसिटी है, अदरवाइज बहुत ज्यादा प्रेशर हो जाएगा। इसके अलावा हम बात करें अब submarine के बारे में भारत के अंदर, तो आत्मनिर्भर की जब हम बात करते हैं तो काफी तेजी से इस, इस पूरे सेगमेंट में काम हुआ है। और आप देख पाओगे यहां पर बताया जा रहा है कि जो submarine होता है उसमें बहुत ही ज्यादा आपको एडवांस टेक्नोलॉजी की आवश्यकता होती है, जैसे कि मिनिएचर्ड कोई भी चीज होता है छोटे छोटे फॉर्म में आपको वहां पर लगाना है, फिटिंग करनी है, वो सारे जो सुविधा है वो हमने हासिल कर लिया है। और इसका कंस्ट्रक्शन एक अपने आप में आप कह सकते हो कि आत्मनिर्भर भारत की तरफ कदम है। और इसके लिए यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। ऑलरेडी उनका और भी कई सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। यहां पर आप देख पाओगे प्रेजेंटली बताया जा रहा है कि INS Shishu Kumar the first SSK submarine, इसका भी आपको रेट्रोफिटिंग जो होता है लाइफ सर्टिफिकेशन फर्दर एक्सटेंड करना, वो भी आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर आ, मतलब कि देश का जो इंडिजीनियस वॉरशिप बिल्डिंग प्रोग्राम है वो सब कुछ आपको मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड में हो रहा है। जहां तक बात है कि भारत की नेवी के पास कितना फ्लीट है इस समय submarine का, तो आप देख पाएंगे यहाँ पर बारह submarine आपको देखने को मिलेगा और दो और जो न्यूक्लियर submarine है आईएनएस अरिहंत और आईएनएस चक्रा, ये भी देखने को मिलता है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि चाइना अगर आप देखोगे जो पूरा इंडियन ओशन रीजन में जिस तरह से अपना कैप्चर चीज़ों को लेने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पर भारत को अपनी स्ट्रेंथ को मजबूत करना चाहिए और इसीलिए हमारी जो नेवी है उसकी तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है। और इसलिए आप देखिए तो पिछले साल ही यहाँ पर जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उन्होंने छह और submarine के लिए, मतलब ये प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव तो चल ही रहा है, इसके अलावा एक और प्रोजेक्ट है project seventy P seventy five I, मतलब प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव आई, आई क्या है, ये इंडिया है, मैं आपको इसके बारे में बताता हूं। इसका भी अप्रूवल दे दिया गया है जिसका कॉस्ट पचास हजार करोड़ के आसपास है। तो यहां पर अगर हम प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव आई की बात करें तो इसमें भी छह कन्वेंशनल डीजल इलेक्ट्रिक submarine बनाया जाएगा, लेकिन जो अभी प्रेजेंट में scorpene class submarine बनाया जा रहा है प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव के तहत, उससे कहीं ज्यादा बड़ा ये होने वाला है। और ये मॉडर्न कन्वेंशनल submarine होगा, इसके अंदर और भी एडवांस इक्विपमेंट वेपन्स लगे रहेंगे, सेंसर्स लगा होगा। और इसमें एक और खास बात होगी, एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम जो है, इससे क्या होगा कि और लंबे समय तक जो submarine है वो बहुत कई महीनों तक जो है पानी के अंदर रह सकता है, क्योंकि यहाँ पर बार बार उसको एयर की आवश्यकता होती है तो वो ऊपर आता है नॉर्मल जो submarine होते हैं, लेकिन अगर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम लगा दिया submarine के अंदर तो यहाँ पर उसको बार बार पानी के सरफेस पे आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वैसे मैं आपको बता दूं कि submarine का जो पूरा प्रोग्राम है वो बेसिकली भारत सरकार ने कारगिल वॉर के बाद इसको पूरा अपनाया था, मतलब मेन जो, जो आज प्रेजेंट में हम देखते हैं। और करीब तीस साल का, दो हज़ार से लेकर करीब तीस साल का आप कह सकते हो ये जो पूरा प्रोग्राम है उसको लॉन्च किया गया था। और इसमें प्लानिंग ये है कि चौबीस submarine का कंस्ट्रक्शन होना चाहिए भारत में दो हज़ार तीस तक, और इसीलिए जो अलग अलग कोड नेम है प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव, प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव आई, इसके माध्यम से किया जा रहा है। तो इस चौबीस submarine में हमारी कोशिश है कि यहां पर अट्ठारह कन्वेंशनल submarine होंगे जो डीजल इलेक्ट्रिक submarine होता है, और छह न्यूक्लियर पावर्ड submarine होंगे। न्यूक्लियर पावर्ड तो क्या है कि कितना भी समय तक नीचे पानी के जो अंदर जो है वो आपका रह पाएगा। तो फाइनली कंक्लूजन में हम ये कह सकते हैं कि अभी ये वाला जो vagir है submarine, ये एक्सटेंसिव सिस्टम अंडर ट्रायल के लिए जा रहा है, मशीनरी, वेपन सारे ट्रायल होंगे और फाइनली इसको लॉन्च कर दिया जाएगा इस साल के अंदर ही। और यही वीडियो था, आई होप कि आपको सबको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं आईएनएस विभूति, आईएनएस विभूति जो है इनमें से कौन सा करेक्टली डिस्क्राइब कर रहा है? आईएनएस विभूति क्या है ये आपको यहां पर बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। इसके अलावा अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.